नमस्कार, मेरा नाम मयंक गुप्त है। मैंने SSC CGL 2013 मुझे इनकम टैक्स इंस्पेक्टर मिला था, 2014 में मुझे एक्साइज इंस्पेक्टर मिला था, 15 मैंने मेंस तक दिया था, प्री एंड मेंस, और फाइनल इंटरव्यू वाला नहीं दिया था। 16 में मैंने सिर्फ प्री दिया था, ठीक है, क्योंकि कहते हैं ना कि सक्सेस एक बार मिल गई तो तुक्के से मिल गई होगी, तो इसलिए आपको हर बार सक्सेस होना जरूरी थे। और मैंने फाइनली कोई सिलेक्शन नहीं लिया, फाइनल एग्जाम इसलिए नहीं दिया कि आपकी सीट भी खराब ना हो। तो मैं आज डिस्कस करूंगा कि मैंने तैयारी कैसे की और आप तैयारी कैसे कर सकते हैं। तो आपने बहुत सारी मोटिवेशनल वीडियो देख के आए होंगे कि भाई उसने ऐसे तैयारी की और ऐसे एग्जाम क्लियर कर दिया, अब आपको भी तैयारी करनी है। तो आपके अंदर होगा कि हाँ 16 घंटे पढ़ना है, 18 घंटे पढ़ना है, तैयारी कर लेनी है। तो ये सारे डिस्कशन से पहले मैं एक छोटी सी कहानी सुनाऊंगा। एक राजा के पास 4 घोड़े थे, वो कंट्रोल नहीं होते थे उससे। तो राजा ने सोचा कि भाई इसको इनाम रख देता हूं, कोई कंट्रोल कर लेगा तो फायदा रहेगा। तो राजा ने इनाम रख दिया कि भाई 50,000 रुपये दूंगा जो भी इन घोड़ों को कंट्रोल कर लेगा। तो सब लोग ट्राई करते घोड़े पे बैठने का, सबको घोड़े गिरा देते थे। अब होता क्या, एक आदमी आता समझदार, उसने कहता कि सर मैं करूंगा कंट्रोल ये। बोले ठीक है, पर इनको मैं अपने साथ लेके जाऊंगा एक महीने के लिए। राजा ने बोला ठीक है ले जा, वैसे भी बेकार ही है। तो वो एक महीने बाद ले गया और एक महीने बाद घोड़े पे चारों एक साथ एक लाइन में आते हैं और एक साथ कंट्रोल और सब जिसके इशारे पे चलते हैं। तो राजा थोड़ा शॉक्ड हो, बोले तूने काम किया कैसे? तो वो एक्सप्लेन करता है स्ट्रेटेजी, वो स्ट्रेटेजी आपको यहाँ अपना स्टडी में इंप्लीमेंट करनी है। तो राजा बोलता है सारे लोग, राजा से वो बोलता है कि सारे लोग क्या करते थे, सीधा घोड़े पे बैठने का ट्राई करते थे, ठीक है। मैंने क्या किया, पहले लोग घोड़े भागते तो मैं इनके साथ भागता, ये खाते तो मैं इनके साथ खाता। फिर हुआ क्या, मैंने इन पे थोड़ा थोड़ा इनके ऊपर पट्टा सा रखना शुरू कर दिया। इन्होंने गिराया, फिर मैंने फिर से रखा, फिर गिराया, फिर से रखा, धीरे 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 इनको मेरी आदत हो गई। तो हमारे साथ भी ये है कि हम कोई मोटिवेशनल वीडियो देख लेंगे, आज किसी का सुन लेंगे तो आज बैठ जाएंगे 16 घंटे पढ़ने, फिर कल क्या होगा, कल कुछ नहीं। तो आप क्या करते हो, सबको एक साथ कंट्रोल करने की कोशिश करते हो ना। या आप सोचोगे आज ही मैं ज्योमेट्री बनाने बैठ जाऊं तो आपका एग्जाम कैसे क्लियर होगा। पहले दिन पढ़ोगे 16 घंटे, दूसरे दिन 10, तीसरे दिन 8, चौथे दिन 0। तो आप जो ये मान के चलो, जो 4 घोड़े हैं आपके, वो 4 घोड़े हैं आपके GK, रीजनिंग, इंग्लिश and quantitative aptitude. अब इन 4 घोड़ों को एक साथ तुम कवर करोगे, एक साथ तुम सारा काम करना शुरू करोगे तो क्या होगा, घोड़े आपको गिरा देंगे। तो आपको छोटा स्टेप लेना है, ठीक है। Think big and start small. मैं आपको हर चैप्टर वाइज स्ट्रेटेजी, हर टॉपिक वाइज बताऊंगा कि किसको कैसे कैसे मैंने कवर किया, किस किस को कैसे कैसे आप कवर कर सकते हैं। तो पहले स्टार्ट करूंगा मैं जीके से।
बुक्स बता देता हूं, उसके बाद फिर कंसोलिडेटेड स्ट्रेटेजी बताऊंगा। जीके के लिए भाई बोलते हैं ल्यूसेंट बेस्ट है स्टैटिक पार्ट के लिए, पर मुझे लगती थी बहुत ज़्यादा टफ। मैं दो पन्ने पढ़ता था हड़प्पा के और फिर मैं सो जाता था, तो इसके अलावा मेरी आगे फिर पढ़ाई करने का दिल करता नहीं था। तो मैंने एक एसएससी अड्डा कैप्सूल आता है, ठीक है, इसमें क्या है थोड़ा कॉन्साइज ही हो, तो मैंने स्टैटिक पार्ट जीके के लिए ये फॉलो किया था। अब इसमें भी क्या है कि अब सीधा वही हड़प्पा वाली कहानी आपके साथ भी हो जाएगी। अगर आपका बैकग्राउंड है हिस्ट्री का और आप पढ़ना शुरू कर दोगे साइंस तो आपको नींद आने लगेगी, या आपका बैकग्राउंड है साइंस का, आप हिस्ट्री पढ़ना शुरू करोगे तो आपको नींद आने लगेगी। तो इसमें कई पार्ट में आपका इसमें दिया हुआ है हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमी, मेनली ये चीज दी हुई है। तो अगर मान लो मेरा साइंस का बैकग्राउंड है, अच्छा साइंस भी है, तो मेरा साइंस का बैकग्राउंड है, पहले मैं साइंस कवर करूंगा, फिर थोड़ा इंटरेस्ट मुझे इकोनॉमी में तो इकोनॉमी करूंगा, फिर पॉलिटी करूंगा, फिर ज्योग्राफी करूंगा, फिर हिस्ट्री करूंगा। अगर मान लो मैंने बी आर्ट्स किया है तो मेरी हिस्ट्री ज्योग्राफी पॉलिटी में इंटरेस्ट अच्छा होगा तो पहले मैं इधर से शुरू करूंगा। तो आपका जो एरिया ऑफ इंटरेस्ट है पहले आप उसको पढ़ना शुरू करें, ये नहीं कि पेज वन से उठा के पढ़ना शुरू कर दिया तो होगा क्या, शुरुआत में तो मजा आएगा दो पेज, फिर आप सो जाओगे। पॉलिटी में भी जिन लोगों का बैकग्राउंड नहीं है वो स्टार्ट करते तो वहां मिलते हैं आपको regulating act, Pitt's India act या इंडियन एक्ट 1935। तो इन सब में क्या होता है थोड़ा सा बोरिंग रहता है पढ़ने में, तो आप क्या करोगे ये पढ़ना शुरू करोगे तो आपको नींद आने लगेगी, आप पॉलिटी बंद कर दोगे। तो मैं मेरी पर्सनल एडवाइस ये कि इसको सबसे लास्ट में कवर करना चाहिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 है, 1919 है, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म है, तो ये सारी चीजें थोड़ा याद करने वाला होता है, तो ये चीज बाद में कवर करें। आप पार्लियामेंट से स्टार्ट कर सकते हैं, भाई लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है, इतने पार्ट होते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में, उससे आप स्टार्ट करोगे तो आपको याद करना या पढ़ना या समझना ईजी रहेगा। आगे चलते हैं, करंट अफेयर का आजकल बहुत रोल हो गया है, तो ल्यूसेंट, एसएससी अड्डा या कोई भी बुक जहां पे आपको लगे कि भाई शॉर्ट में कंसाइज में कम से कम दिया हुआ है, आप अच्छे से कवर कर सकते हो उसको और बार बार रिवाइज कर सकते हो, वो पार्ट करें। ये नहीं कि एक मोटी सी बुक उठा ली और आप 10 साल तक वही कर रहे हो और आप रिवाइज ही नहीं कर पा रहे हो। आपको पीएचडी नहीं करनी है जनरल नॉलेज में, आपको सिर्फ एग्जाम क्लियर करना, ये दिमाग में हमेशा रखनी चाहिए आपको बात। करंट अफेयर के लिए आ, काफी सारी मैगजीन्स आती हैं, जैसे एक ऑनलाइन तैयारी करके है वेबसाइट, इस पे पीडीएफ मिल जाती है मंथली। आपका जब भी एग्जाम हो एसएससी का, उससे लास्ट फोर मंथ की आप जीके कवर कर लो, जो करंट अफेयर है लास्ट फोर मंथ्स का, इतना अगर आप कवर कर लेते हो तो आपके लिए काफी होता है, ठीक है। और ये दोनों अगर आपने कवर कर लिए, ऑनलाइन तैयारी का पीडीएफ लास्ट फोर मंथ और ल्यूसेंट या एसएससी अड्डा या कोई भी जनरल नॉलेज की स्टैटिक पार्ट वाली बुक, तो आप आराम से 35 प्लस ला सकते हो, ठीक है। कट ऑफ छोड़ो, मैं आपको बताता हूं टारगेट क्या रखना चाहिए आपको।
GK 35 plus, इंग्लिश 45 plus, quantitative aptitude 50, रीजनिंग 50। ये आपका टारगेट होना चाहिए, तब आपको सही पोस्ट सही जगह मिलेगी। तो 200 में से 180 नंबर आप ये आ सकते हैं, फीजेबल है, ऐसा नहीं हवा में टारगेट नहीं बोल रहा हूँ, क्योंकि अभी जो है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का जो पेपर का लेवल है पहले से काफ़ी ईजी हो गया है। मैंने अभी 16 या 17 वाला जब मैंने दिया था तो मैंने बिना पेन टच किए सारे क्वेश्चंस कर लिए थे और सारे सही थे, 50 ऑफ द 50 थे। तो ऐसा नहीं है कि कोई रॉकेट साइंस है, आप इजीली कर सकते हो। मैं बताऊंगा तैयारी कैसे करनी है तो आप इजीली कवर कर सकते हो। और इंग्लिश में मेंस में 200 में से आपको लाने का टारगेट होना चाहिए 170 प्लस, जिनका नॉन इंग्लिश बैकग्राउंड है 160 प्लस भी लिया है तब भी काफ़ी है, उनको मैथ्स में फिर 190 प्लस लाना है। इंग्लिश 160 प्लस, मैथ्स 190 प्लस। अगर आपका मैथ्स थोड़ा वीक है तो इसको 170 प्लस कर दो या 180 प्लस कर दो। और तीसरा पेपर आपका होता है सब्जेक्टिव। इसमें क्या आता है जी, इसमें आपका आता है एक 50 नंबर का एसे और एक 50 नंबर की एप्लीकेशन, जो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगा कि कैसे इसमें स्कोर किया जाए। ठीक है, तो अभी हमने जीके कवर किया, अब हम बात करेंगे इंग्लिश की। इंग्लिश में दो पार्ट है मेनली, एक तो ग्रामर वाला हो गया, एक वोकैब वाला हो गया। तो ग्रामर के लिए एक बुक आती है प्लिंथ टू पैरामाउंट, आप उसको फॉलो कर सकते हैं। एसपी बख्शी की बुक आती है, उसको फॉलो कर सकते हैं। ये आपको कोई भी जो भी ग्रामर की बुक है, कोई भी एक बुक ले लें आप और एक बार बस उसको पढ़ लें, आपको याद नहीं करना है। आपने टॉपिक पढ़ा, पीछे से उसकी एक्सरसाइज बना ली, तो एक बार सिर्फ पढ़नी है आपको, कोई क्वेश्चन याद नहीं करने, कोई रूल का रट्टा नहीं मारना है। यहाँ पे जब ये काम आप खत्म कर लेते हैं, उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप आता है इंग्लिश के लिए। आपने जब एक बार ग्रामर की बुक कर ली, उसके बाद आपके पास जो मैंने की थी, मैंने की थी द प्लेटफॉर्म, और इसके अलावा है आपकी एक एमबी पब्लिकेशन की है। ऐसी कई सारी बुक्स हैं जिसमें प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन सारे एक साथ दे रखे हैं। तो आपको करना ये कि ये वाली जो बुक है मैंने बनाई थी, ये 3 बार बना लो आप। आपने एक बार ग्रामर पढ़ लिया, 3 बार ये कर ली, आपको इंग्लिश में और कुछ नहीं करना है। वोकैब का मैं सेपरेट बताऊंगा कि उसको तैयार कैसे करना है। तो ये करने के बाद होता है कि एसएससी मोस्टली क्या करती है कि जो पैटर्न है, जो क्वेश्चन का पैटर्न है कि भाई जो ग्रामर में इस टाइप के जो क्वेश्चन पूछे गए लास्ट ईयर, वो नेक्स्ट ईयर आने के चांसेस बहुत ज्यादा रहते हैं। तो इसलिए इंग्लिश में आप ये वाली बुक या ये वाली बुक या ये वाली बुक, तीनों में से कोई भी जो आपको अच्छी लगे, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, वो ले सकते हैं। मैंने ये वाली की थी, ठीक है। अब समस्या आती है वोकैब याद नहीं होती लोगों को, तो याद करने के दो तरीके भाई। जैसे एक वर्ड आया डेलीरियम, तो डेलीरम पीने से क्या हो जाएगा, डेलीरियम हो जाएगा, मेंटल डिसऑर्डर हो जाएगा। या कोई मेरे यहाँ खाने पे आया, मैंने खाने में बीस मिर्च डाल दी तो उसकी बीस मिर्च हो गई, यानी डिफेम हो गया। तो एक तो आप इस तरह से लिंक कर सकते हो अपने आप से कि भाई ये अब जैकेट एब्जेक्ट हो गई है, अब ये पहनने लायक नहीं रही, मतलब खराब कंडीशन की हो गई है। या मैंने आपको याद कराना एवरेंट, तो अब इस बिल्डिंग में रेंट पे रहना मुश्किल है, ये बिल्डिंग एवरेंट हो चुकी है, यानी नॉट सोशली एक्सेप्टेबल। ऐसे कई सारी ट्रिक्स आपको ऑनलाइन गूगल पे मिल जाएंगी। दूसरा तरीका है वो word power made easy Norman Lewis वाला, जिसमें सपोज करो आपको याद करना है, उसमें रूट से होता है ईगो। ईगो का मतलब होता है सेल्फ, तो ईगोइस्ट कौन होगा? जो अपने बारे में सोचेगा। ईगोटिस्ट कौन होगा? जो अपने बारे में बात करेगा। ईगोमैनिक कौन होगा? जो अपने बारे में के लेके पागल होगा। ईगो सर्फिंग क्या होती है? अपने आप को इंटरनेट पे सर्च करना, मयंक गुप्त मयंक गुप्त में सर्च करने लगूं, दैट इज ईगो सर्फिंग। और जैसे भाई साइड का मतलब होता है टू किल, तो कहीं आपको मिलेगा डिसाइड, तो मतलब आप क्या कर रहे हो, ऑप्शंस को किल कर रहे हो, एक ऑप्शन चूज कर रहे हो। कहीं आपको मिलेगा सुसाइड, अपने आप को किल कर रहे हो। रेजिसाइड, फेमीसाइड, सॉरी साइड, तो जहां भी साइड आएगा मतलब आपको समझ जाओगे कि आप ये किलिंग से रिलेटेड बात है। तो इस तरह से मैंने वो कैप तैयार की थी। तो आप वर्ड पावर मेड इजी पढ़ सकते हो, अगर उसको पढ़ने का टाइम नहीं है तो ये ऑनलाइन आपको कई सारे रूट्स मिल जाते हैं, उन रूट्स के मीनिंग याद कर लोगे तो आप अपनी वोकैब अच्छे से कवर कर सकते हो। तो इस हिसाब से अगर आप इंग्लिश को तैयार करते हो, ये मैं जो प्रिपरेशन स्ट्रेटजी बता रहा हूं आपको कंसोलिडेटेड बता रहा हूं, प्री प्लस मेंस की, तो आप इजीली इंग्लिश में 45 प्लस ला सकते हो। कई सारे लोग रिकमेंड करते हैं न्यूज़पेपर पढ़ना चाहिए नहीं पढ़ना चाहिए। भाई मेरा अपना पर्सनल ओपिनियन है जो वेरी कर सकता है पर्सन टू पर्सन, कि न्यूज़पेपर में बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है। अब मैंने न्यूज़ खोली और मैं पढ़ने लगा कि केजरीवाल ने क्या किया और मोदी जी क्या कर रहे हैं, तो उसमें क्या होगा, मेरा आधा ज़्यादा टाइम उसी में चला जाएगा। तो इससे अच्छा है कि मैं सीधा डायरेक्ट रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की प्रैक्टिस करूं। ठीक है, आपका जीके कवर हो गया, इंग्लिश कवर हो गया। बात करते हैं रीजनिंग और मैथ्स की। रीजनिंग एक ही book, Kiran chapter wise solve paper. अगर आपको सिलोगिज्म पढ़ना है तो आर एस अग्रवाल में बहुत अच्छा दिया हुआ है, उससे अच्छा मुझे कहीं नहीं मिला। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की बात करूं तो same Kiran chapter wise chapter wise solve paper. इसके अलावा आपको पढ़नी पड़ेगी एडवांस मैथमेटिक्स के लिए अलग से बुक आती है राकेश यादव, और एक अभिनय शर्मा लड़का है उसकी भी बहुत अच्छी बुक है एडवांस मैथमेटिक्स की। तो आप दोनों में से कोई भी बुक ले सकते हैं एडवांस मैथमेटिक्स के लिए, नॉर्मल मैथमेटिक्स के लिए किरण। अच्छा, एप्टीट्यूड में आपको थोड़ा सा ज्यादा करना पड़ेगा, मैं बताऊंगा और क्या क्या करना है। नॉर्मली लोगों का वीक होता है।
इसके अलावा एक एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें आप मैथ्स ट्रिक के नाम से, जो एंटोनी आयन ने बनाई है I guess, ये वाली आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें, ठीक है। अब तैयारी की स्ट्रेटेजी डिस्कस करेंगे रीजनिंग और क्वांटिटी एप्टीट्यूड की कंबाइंड। तो इससे पहले एक फिर से छोटी सी कहानी लेंगे हम डिस्कस करने से पहले। एक जंगल में तीन लोग थे, ठीक है। एक चार पेड़ उखाड़ता था, एक आठ पेड़ उखाड़ता था, एक बारह पेड़ उखाड़ लेता था दिन में। उखाड़ना कह लो या काटना कह लो, उसको बेसिकली पेड़ चाहिए होते थे मालिक को। तो जो चार पेड़ पेड़ वाला था उसकी अर्निंग बहुत कम थी, आठ पेड़ वाले की ज्यादा थी और बारह पेड़ वाले की और ज्यादा अच्छी थी। उसका इसका मतलब उसने दूसरे का ट्रांसफर ले लिया। अब सेम हमारे साथ कहानी है। चार पेड़ वाले वो लोग हैं जो आराम से ट्रेडिशनल मेथड से पढ़ते जा रहे हैं, जिनका सिलेक्शन नहीं हो रहा। दस साल तैयारी कर लो चाहे बीस साल तैयारी कर लो। अब मैं इस दीवार में धक्का लगाने लगूं, कितने धक्का लगा लूं तो दीवार गिरेगी नहीं। अगर मैं छैनी हथौड़ा से ठोकना शुरू कर दूं तो दीवार गिर जाएगी। बारह पेड़ वाले लोग वो हैं जो आईआईटी से हैं भाई, जिनका तो मान लो जो बलशाली आदमी तो पेड़ उखाड़ के खींच देगा आपको, उसको कुछ नहीं करना है। तो बारह पेड़ वाले वो लोग हैं जो बचपन से एकदम इंटेलिजेंट है। तो आप अगर इंटेलिजेंट नहीं हो तो आपको आठ पेड़ वाली स्ट्रेटेजी फॉलो करनी है। वो क्या है? अपनी कुल्हाड़ी को शार्प करना। तो जो चार पेड़ उखाड़ता था उसकी तो जॉब चली गई। आठ पेड़ वाले ने क्या किया, अपनी कुल्हाड़ी को शार्प करता रहता था हर घंटे, इसलिए वो ज्यादा पेड़ काट पाता था। बारह पेड़ वाला था वो तो इजीली उखाड़ ही लेता क्योंकि वो आईआईटी से था। तो यहाँ पे भी आपके तीन लोग मिलेंगे आपको। चार पेड़ वाले वो लोग हैं जो तैयारी करते जा रहे हैं, करते जा रहे हैं, जिंदगी निकल रही है, बाल सफेद हो गए हैं, लेकिन एग्जाम क्लियर नहीं हो रहा। बारह पेड़ वाले वो हैं जो आईआईटी से हैं, उन्हें कुछ नहीं करना, जाएंगे एग्जाम में बैठेंगे, मार्क करेंगे, एग्जाम क्लियर, क्योंकि उन्होंने बचपन में पढ़ाई ऑलरेडी कर ली है, उन्होंने अपना जिम ऑलरेडी कर लिया है। अब जो आठ पेड़ वाले में आपको आना है, अगर आपको एग्जाम क्लियर करना है, वो कैसे करना है? तो मैथ्स के लिए जो कुल्हाड़ी शार्प करनी है, आपको कैलकुलेशन स्ट्रांग बनानी है। कैलकुलेशन के लिए आपको करना यह है, वैदिक मैथ्स, इस पे फोकस करना है। अब सपोज करो मैं आपसे बोलूं 105 इंटू वन बताओ, आपको टाइम लगेगा, मैं एकदम सीधा सीधा लिख दूंगा, ठीक है। मैं आपसे बोलूंगा भैया 108 का स्क्वायर बताओ, आप कैलकुलेट करोगे, मैं सीधा सीधा लिख दूंगा। तो ये जो चीज है थ्री सेकंड से कम मैं कर पाऊंगा मैं, क्यों? क्योंकि मैंने वैदिक मैथमेटिक्स पढ़ा हुआ है। ये गूगल पे आपको मिल जाएगा, कहीं ना मिले तो आप वैदिक मैथमेटिक्स मयंक गुप्त सर्च कर लेना, मेरा कंपाइल किया हुआ मिल जाएगा, या आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे अपनी ईमेल आईडी भेज सकते हैं, मैं आपको उस पर सेंड कर दूंगा। तो वैदिक मैथमेटिक्स पढ़ना बहुत जरूरी है। इसमें कैलकुलेशन की शॉर्ट ट्रिक्स बताई हैं। जैसे अगर मैं आपके बोलूं 49 का 14.2857% बताओ, आपको टाइम लगेगा, मैं एक सेकंड में बता दूंगा 7 होता है। अगर मैं आपसे बोलूं 1600 का 12.5% बताओ तो आपको टाइम लगेगा, मैं एक सेकंड में बता दूंगा, डिवाइड बाई 8 करना 200 होता है। तो ये जो ट्रिक्स हैं आप वैदिक मैथमेटिक्स से सीखते हो। तो आप वैदिक मैथमेटिक्स अगर एक बार स्ट्रॉन्ग कर लेते हो तो जो क्वेश्चन करने में आपको एक मिनट लगता था उसमें 10 सेकंड, 20 सेकंड, 30 सेकंड लगेंगे। अच्छा, इसके अलावा मैंने एक बताई थी ऐप आपको मैथ्स ट्रिक के नाम से, जब एक बार आप वैदिक मैथमेटिक्स पढ़ लें तो आप मैथ्स वाली ऐप से डेली पांच मिनट प्रैक्टिस करें कैलकुलेशन की। उसमें आपको कई सारी एक्सरसाइज मिलेंगी, प्लस करने की, माइनस करने की, मल्टीप्लाई करने की, परसेंटेज निकालने की। तो यहां से आपकी जो कुल्हाड़ी शार्प हो जाएगी वो आपको आगे काम देगी। वैदिक मैथमेटिक्स आपको एक बार स्ट्रॉन्ग कर लिया, उसके बाद मैथ्स में आप काफी इजीली क्वेश्चन कर सकते हैं। अब बात करते हैं बाकी तैयारी कैसे करनी है रीजनिंग और मैथ्स की। Kiran chapter wise solve paper जो मैंने बुक बताई है मैथमेटिक्स के लिए, उसके सॉल्यूशन पर्सनली मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, फिर भी मैंने आपको बुक बताई है, वो इसका रीजन मैं बताता हूं। टॉपिक करना कैसे आपको, सपोज करो आपको टाइम एंड वर्क पढ़ना है, आप यूट्यूब पे लिखो टाइम एंड वर्क और राकेश यादव, अभिनय शर्मा, गगन प्रताप सिंह, तो इससे आपको कई सारी वीडियोस खुल के आ जाएंगी। तो ये तीन टीचर मोस्टली आजकल इनके सॉल्यूशन ठीक है, बच्चे प्रेफर करते हैं। तो आप कोई भी और भी अगर आपको अच्छा वीडियो मिलती है तो आप आधा घंटे देखो वीडियो, ज्यादा बड़ी वीडियो नहीं देखनी है, चार पांच घंटे की, टाइम वेस्ट नहीं करना, सिर्फ तीस मिनट की वीडियो देखो, तीस से चालीस मिनट की। एक बार टाइम एंड वर्क को आप देख लो कि भाई सॉल्व कैसे होता है, इसका क्या कॉन्सेप्ट होता है। एक बार जब आपके दिमाग में कॉन्सेप्ट जनरेट हो गया, फिर आपको प्रैक्टिस करनी है। वो कैसे करनी है बताऊंगा, सेम रीजनिंग में करना है आपको। कोई भी टॉपिक है, ब्लड रिलेशन पढ़ना है, ब्लड रिलेशन यूट्यूब पे सर्च करो, तीस मिनट की कोई भी वीडियो देखो। उसके बाद प्रैक्टिस करनी है किरण चैप्टर वाइज से, वो कैसे करनी है वो बताते हैं। मेजर पार्ट, सपोज करो किसी चैप्टर में पांच टाइप है, उसमें टाइप वाइज दिया हुआ है, आपको टाइम लगाया आपने साठ मिनट, तो हर टाइप के कितने क्वेश्चन लूं कि आपके साठ हो जाए बारह, टोटल क्वेश्चन हो गया आपके साठ। सपोज करो छह टाइप है, तो हर टाइप के कितने क्वेश्चन लेने पड़ेंगे मुझे, दस क्वेश्चन हो जाएंगे सिक्सटी। आपको किरण चैप्टर वाइज से कोई भी चैप्टर जो आपने एक बार आधा घंटे की वीडियो देख ली, फिर उसका आपको लगाना टाइम एक घंटे का, और कोशिश ये करनी है कि आपको मैक्सिमम क्वेश्चन करने हैं, सारे क्वेश्चन नहीं करने, मैक्सिमम क्वेश्चन करने हैं। हर टाइप के, सपोज करो पांच टाइप है तो हर टाइप के बारह बारह क्वेश्चन लो आप, और टोटल साठ क्वेश्चन लगाओ और मैक्सिमम क्वेश्चन करो। पहले जो इजी क्वेश्चन है उसको कवर करो, फिर जो टफ क्वेश्चन है फिर उसको कवर करो, फिर उससे टफ उसको कवर करो। इससे होगा ये कि आपसे कोई भी इजी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। सारी कहानी इजी क्वेश्चन की, टफ जो आपके लिए वो दूसरे के लिए भी है। अगर आपने इजी क्वेश्चन मिस कर दिया तो आप सिलेक्शन में नीचे आ जाएंगे। तो आपको इजी क्वेश्चन जो प्रैक्टिस करनी है कि आइडेंटिफाई करना कि कौन सा क्वेश्चन इजी है कौन सा टफ है, वो आपको ये हर दिन आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस करेंगे। तो जब इस तरह से आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपके दिमाग में रहेगा कि भाई क्विकली क्वेश्चन कैसे करने हैं। भाई अगर आपका पेपर आपको घर मिल जाए चार घंटे में आप पूरा पेपर कर दोगे। सारी कहानी होती है टाइमिंग की। तो जितनी बार भी आप चैप्टर पढ़ोगे, जितनी बार भी आप टाइम एंड वर्क लगाओगे, जितनी बार भी प्रॉफिट लॉस लगाओगे, ब्लड रिलेशन लगाओगे, रीजनिंग के चैप्टर की प्रैक्टिस करोगे, वो टाइम लगा के करोगे। तो इससे क्या होगा, हर बार आप टाइमिंग के हिसाब से प्रैक्टिस कर पाओगे।
और इसके बाद लास्ट पार्ट आता है आपका एसे एंड एप्लीकेशन का। तो एसे के लिए मैं तुम्हें अप्रोच बताता हूं, स्प्लिट, S P L E T. आपको कोई भी टॉपिक आए, किसी भी टॉपिक पे एसे लिखना है, तो आप सबसे पहले इंट्रोडक्शन देंगे भाई टॉपिक कहना क्या चाह रहा है, यानी के डब्ल्यू ए करेंगे आप, कीवर्ड अप्रोच। जैसे एफडीआई इन इंडिया है आपका टॉपिक, तो आप बताओगे एफडीआई क्या होती है और इंडिया में इसकी क्या इंप्लीकेशन है। तो कीवर्ड अप्रोच खत्म होने के बाद आप ये सारे फैक्टर कवर करेंगे। एफडीआई का सोशल फैक्टर क्या रहेगा, पॉलिटिकली इसके क्या इंपैक्ट है, लीगल क्या इशू होंगे, इकोनॉमिकल क्या इशू होंगे, टेक्निकल क्या इशू होंगे। तो ये आप हर डायमेंशन से आप एक बार कवर कर पाएंगे। किसी किसी में हो सकता है कि आपको इकोनॉमिकल ना मिले, आप उसको स्किप कर सकते हैं। तो एटलीस्ट मैक्सिमाइज करने की कोशिश कीजिए कि आप हर डायमेंशन को कवर करें और करंट अफेयर से उसको जोड़ने की कोशिश करें। तो इस तरह से आपको ऐसे लिखना है। और आपकी बात करते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन। एप्लीकेशन में आपको एक प्रॉब्लम दी होगी कि सपोज करो भाई आपके एरिया में गंदगी हो रही है, तो आप इसके बारे में आप किसी कमिश्नर को लिखना चाहते हैं, तो आप सीधा लिखेंगे कि भाई इट इज सबमिटेड दैट, बताएंगे कि या kindly refer to the above mention subject, ये हमारे यहाँ समस्या है, और फिर उसको एक्सप्लेन करेंगे इसकी इंप्लीकेशन क्या है और इसका आप क्या कंक्लूजन चाहते हैं। तो अगर आप इस तरह से एसे और एप्लीकेशन लिखते हैं तो आप इजीली सिक्सटी प्लस ला सकते हैं। इतने नंबर पे आप इजीली आपको इनकम टैक्स इंस्पेक्टर दिल्ली या एक्साइज दिल्ली या आपको सीएसएस चाहिए तो वो सारी चीज़ें आपको इजीली मिल सकती है। तो मेरी प्रिपरेशन स्ट्रेटजी रही है, मेरा मानना है कि टाइम का बहुत बड़ा फैक्टर होता है। और दूसरी चीज़, आप मॉक टेस्ट की प्रैक्टिस जरूर करें, दस दिन में एक मॉक टेस्ट जरूर देना चाहिए। रीजन क्या है, ये नहीं सोचना है कि पूरी तैयारी हो जाएगी तब मॉक टेस्ट देंगे। सपोज करो आपके पहला मॉक टेस्ट दिया, आपके दस नंबर आए, कोई दिक्कत नहीं है। अगली बार आपने टाइम एंड वर्क पढ़ के दिया तो आपका टारगेट ये होना चाहिए इस मॉक टेस्ट में टाइम एंड वर्क का कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। फिर अगली बार आपने पढ़ लिया प्रॉफिट लॉस, तो आपका टारगेट होना चाहिए टाइम एंड वर्क का प्रॉफिट लॉस का कोई क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो इस तरह से आपको इंप्रूवमेंट दिखेगा, आपको परफॉर्मेंस में। आपको जब तक आप मेजर नहीं करेंगे तब तक आपको पता नहीं चलेगा। तो प्रॉपर प्लान आउट करो कि भैया मुझे जीके पढ़ना है डेली एक घंटा, इंग्लिश पढ़ना है मुझे ग्रामर एक घंटा, उसके बाद रीजनिंग में मैं प्रैक्टिस करूंगा आधा घंटा, तीस मिनट क्वेश्चन लगाऊंगा, तीस मिनट उसको एनालाइज करूंगा, मैथ्स में मैं पढ़ूंगा एक घंटा प्रैक्टिस, एक घंटा एनालिसिस, ठीक है, तो दो घंटे पढ़ूंगा, दो और एक तीन एक चार पांच घंटे पढ़ना, बहुत ज़्यादा सोलह घंटे पढ़ने की कोई आवश्यकता नहीं है। आप पाँच छः घंटे अगर ठीक से डेडिकेशन से चार पाँच महीने पढ़ते हो तो आप अपना एग्जाम क्लियर कर सकते हो। तो हमेशा याद रखना है कि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देना है, आप पाँच छः घंटे पढ़ें, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम से होता है कि शुरुआत में तो इंटरेस्ट जनरेट होता है, फिर इंटरेस्ट आपका खत्म होने शुरू हो जाता है। तो लिमिटेड टाइम तक तैयारी करनी है। और अंत में मैं दो लाइन बोल के आपको खत्म करूंगा। खोल दे पंख मेरे, खोल दे पंख मेरे कहता है परिंदा, अभी उड़ान बाकी है।
जमी मंजिल नहीं मेरी, पूरा आसमान बाकी है। तो दोस्तों जान लगा दो और इस बार आपको एग्जाम क्लियर करना है। टारगेट करो कि आप 2020 का SSC CGL हर हाल में आपको क्रैक करना है। और मैं अंत में Delhi Knowledge Track को thank you बोलना चाहूँगा, जिसके माध्यम से इतने सारे बच्चों को फायदा होता है, उनको पता चलता है कि कैसे एग्जाम को क्लियर किया जा सकता है। अगर आपके फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको डेफिनेटली आंसर करूंगा कि एग्जाम से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है या कैसे तैयारी करनी चाहिए। Thank you.